आज की वीडियो में बात करेंगे full and final R X one hundred next generation model के लॉन्च डेट के बारे में। यामा की टू मोस्ट अवेटेड बाइक्स है इंडिया में जिनका लॉन्च ड्यू है। पहला बाइक है Yamaha X S R one fifty five and दूसरी बाइक है यामा आर एक्स वन हंड्रेड। लेकिन इन दोनों बाइक्स में जो कि ज़्यादा डिमांडेड बाइक है वो है R X one hundred new model. Kawasaki को भी पता है आर एक्स वन हंड्रेड के लॉन्च का, तो उससे पहले ही कावासाकी ने डब्ल्यू वन सेवेंटी फाइव के प्राइस को कम कर दिया है। तो इससे एक बात तो क्लियर है, यामा अब जल्द all new R X one hundred को अगले साल इंडिया में लॉन्च करेगा। एटीज़ एंड नाइन्टीज़ में आर एक्स वन हंड्रेड काफ़ी पॉपुलर बाइक रहा, लेकिन स्ट्रिक्ट नॉर्म के कारण यामा को भी उस टाइम आर एक्स वन हंड्रेड को इंडिया से डिसकंटिन्यू करना पड़ा। लेकिन यामा इंडिया के सीईओ ने भी कंफर्म किया न्यू आर एक्स वन हंड्रेड का लॉन्च। तो कंपनी आर एक्स वन हंड्रेड के लेगेसी को कंटिन्यू रखना चाहती है। तो ओवरऑल आर एक्स वन हंड्रेड फिर से लेजेंड बाइक होगा। आर एक्स वन हंड्रेड का मैं आपको रेगुलर अपडेट देता रहता हूं, क्योंकि ये बाइक नहीं बल्कि एक इमोशन है हम सब के लिए। So upcoming Yamaha R X one hundred new generation का लॉन्च कब तक होगा एंड इस बाइक का प्राइस कितना रहेगा, चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को एंड बात करते हैं upcoming legend bike R X one hundred के लेटेस्ट लॉन्च अपडेट्स के बारे में। Yamaha R X one hundred new model का लॉन्च आपको अपकमिंग न्यू ईयर 2024 में देखने को मिलेगा एंड इसका लॉन्च होगा एक्सपेक्टेड 2024 के मिड तक, मई और जून में। अगर आप वेट कर सकते हो 2024 मिड तक ही आर एक्स वन हंड्रेड को लॉन्च किया जाएगा। अगर आप वेट नहीं करना चाहते तो आप डब्ल्यू वन सेवेंटी फाइव को भी बाय कर सकते हो, ये भी काफ़ी अच्छी ऑप्शन रहेगी। लेकिन जितनी बड़ी फ़ैन फॉलोइंग आर एक्स वन hundred की है, तो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप R X one hundred new model के लिए ज़रूर वेट करें। सो ओवरऑल चेंजेस क्या कुछ होंगे न्यू आर एक्स वन हंड्रेड में। आर एक्स वन हंड्रेड को न्यू जनरेशन के हिसाब से रेडी किया जाएगा, जिसमें आपको मॉडर्न एंड रेट्रो लुक दोनों मिलेंगी। मेन फोकस यामा का इसके एग्जॉस्ट साउंड पर है फिलहाल, क्योंकि यामा इसके एग्जॉस्ट को डेवलप कर रहा है, जिससे सुनने में इस बाइक का एग्जॉस्ट काफ़ी अच्छा होगा। फ्रंट में राउंड हेडलाइट होगी एलईडी डीआरएल के साथ एंड इसमें आपको वाइड हैंडल बार भी मिलेंगे। सीट काफ़ी वाइड एंड कंफर्टेबल होगी फ्लैट सिंगल सीट के साथ। फ्यूल टैंक कॉम्पैक्ट साइज में होगा। यामा की बैजिंग आपको फ्यूल टैंक पे मिलेगी। मीटर कंसोल राउंड होगा। किक स्टार्ट की ऑप्शन इस बाइक में नहीं मिलेगी। मैकेनिकल पार्ट में आपको क्रोम एंड मैट ब्लैक का दोनों कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। मिरर राउंड होंगे, टेल लाइट राउंड डिजाइन में होगी एंड इसमें आपको राउंड इंडिकेटर्स भी मिलेंगे। इंजन इसमें all new B S six phase two compliant engine मिलेगा। इंजन इस बाइक का होगा 100 C C four stroke air cooled engine, जो कि मैक्सिमम पावर जनरेट कर देगा 12 एच पी। टॉर्क इस बाइक में आपको मिलेगी 11 newton metre of torque and number of gears इस बाइक में आपको 5 स्पीड गियर बॉक्स मिल जाएगा। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी रहेगी 9 लीटर एंड इस बाइक की सीट हाइट आपको लो मिलेगी। सस्पेंशन फ्रंट में होगा telescopic fork and rear suspension इस बाइक में आपको मिलेगा dual shock absorber. Wheel size इसमें 17 इंचेस का मिलेगा।
Upcoming all new Yamaha R X one hundred के अगर हम फीचर्स की बात करेंगे तो इसमें आपको एडवांस फीचर्स मिलेंगे। राउंड एलईडी हेडलाइट के साथ इसमें आपको एलईडी डीआरएल्स भी मिलेंगे एंड इसमें आपको राउंड डिजिटल मीटर कंसोल भी मिलेगा। इस बाइक में आपको फ्रंट में सिंगल चैनल एबीएस भी मिलेगा, जो कि सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी यूजफुल भी होगा। वैसे किसी 100 सीसी बाइक में आपको एबीएस नहीं मिलता, लेकिन यामा RX100 में आपको एबीएस की भी ऑप्शन मिलेगी। एंड इस बाइक में आपको स्पोक अलॉय व्हील्स भी मिल जाएंगे। टॉप स्पीड काफ़ी ज़्यादा होगी एंड ओवरऑल माइलेज ये बाइक जनरेट कर देगा 35 किलोमीटर पर लीटर तक। Upcoming Yamaha RX100 next generation model का प्राइस रखा जाएगा अप्रॉक्सीमेट वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड तक एंड लॉन्च इसका आपको देखने को मिलेगा न्यू ईयर में। एंड ये न्यूज़ मैंने नहीं बल्कि यामा के सीईओ ने खुद कंफर्म करी है। आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं ये सारी news. Yamaha RX100 new model टक्कर देगा कावासाकी W175 को। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आप में से कौन-कौन Yamaha RX100 new model की लॉन्च की वेट कर रहे हैं एंड कब से। सो होप करता हूँ आज की वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मिलते हैं अगले रिव्यू में।